नमस्कार दोस्तों, राधे राधे। कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ आप लोग ठीक होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। तो जी अर्ली मॉर्निंग है और मैं लगी हूँ अपने काम पे, अपनी सुबह के झाड़ू वगैरह निपटा के, जो अपने मतलब डेली यूज डेली मर्रा के काम है वो करके मैं हूँ आई हूँ किचन में। और ये वीडियो है छब्बीस जनवरी से एक दिन पहले का, यानी कि पच्चीस जनवरी का। तो यहाँ पे मैं अपने काम पे लगी हुई हूँ। पीहू के डैडी दूध वगैरह लेके आए हैं तो उसकी चाय बनानी है, बच्चों के लिए दूध करना है। बच्चे उठ गए थे और गए हुए थे नहाने धोने के लिए, वो उनका पानी वगैरह रख दिया था क्योंकि उठ ही जाते हैं। इतना मैं अपने और काम करती हूँ तो इतना बच्चों को उठा देते हैं। दूध था नहीं, लेट हो जाता है तो इसी वजह से फिर आ, मतलब बाद में दूध उनका गर्म कर रही। तो यहाँ पे एक साइड मैं बनाने लगी हूँ बच्चों के लिए खाना। खाने में मैं बना रही हूँ काली दाल और चने की दाल मिक्स करके। काली दाल आप पूछ रहे थे कि कौन सी होती है, जो उड़द की दाल छिलके वाली होती है। एक तो साबुत उड़द होते हैं, एक जो दले हुए मतलब आ, हाँ जो दली हुई उड़द की दाल होती है ना, वो जो छिलके वाली होती है उसको काली दाल बोलते हैं। तो वो मैं बना रही हूँ यहाँ पे। और पीहू के डैडी लेके जा लिए हैं चाय मेरी और अपनी, क्योंकि हम दोनों ही सुबह को चाय पीते हैं, एक बार जल्दी ही हम पी लेते हैं। अब बहुत ठीक हो गया कि मतलब थोड़ा सा रुक के काम करके पीते हैं, नहीं तो एक टाइम ऐसा आ गया था कि बेड पे ही चाय चाहिए होती थी। मेरी आदत इन्होंने इतनी ख़राब कर दी थी उस टाइम पे कि मतलब जब तक मुझे चाय नहीं मिलती थी तो मेरी आँख नहीं खुलती थी। और उसका भी ये था कि आप मुझे तीन बजे चाय दे दीजिए, सुबह को चार बजे दे दीजिए, पाँच या छः किसी टाइम दे दीजिए, मैं उसी टाइम उठ जाती थी। तो ये था, एक तरीके से अच्छा भी था, एक तरीके से लेट भी था, क्योंकि पीहू के डैडी की आंख जल्दी खुल जाती है तो ये चाय लेके आ जाते थे तो उठ जाते थे जल्दी। अब ये भी जैसे दुकान पे बर्डन हो रखा है थोड़ा सा ज़्यादा, तो ये थोड़ा सा लेट होते हैं उठने में। और हमारा भी रहता है क्योंकि रात को भी ये लेट आते हैं, फिर सो जाते हैं, और सुबह को थोड़ा सा इनका अपना मॉर्निंग रूटीन होता है घूमने फिरने का, तो वो होके फिर ये अपना चाय वगैरह हम पीते हैं बाद में। तो कई चीज़ें सही हो रही हैं। तो देखिए यहाँ पे चाय पीने के बाद मैंने आटा वगैरह लगा दिया है, बच्चों का हो गया है दूध, और बच्चों को मैं जाऊंगी दूध देने। बच्चे नहा धो लिए थे तब तक, कपड़े वगैरह भी पहन लिए थे उन्होंने। तो यहाँ पे ये रिबन मैं लेके आई थी, उनकी चोटी वाइट ड्रेस डालनी थी, बुधवार का दिन था क्योंकि बच्चे दो दिन वाइट ड्रेस डाल के जाते हैं। और आज जो है सुनीता देवी भी नहीं आएंगी, तो वो मैं काम जो है सारा आज मुझे खुद ही करना है। शाम ही मुझे पता लग गया था कि सुनीता नहीं आएगी, उसी वजह से फिर अपना वही है कि अगर पता लग जाता है ना कि नहीं आ रहे हैं तो हम अपना काम उसी हिसाब से लेके चलते हैं। शाम को ही प्लानिंग हो जाती है कि किस टाइम क्या करना है, कैसे करना है। तो वही मेरा भी था कि मैंने प्लानिंग कर ली थी कि मुझे किस किस तरीके से करना है। और ये है भी, अगर हम नाइट में ही अपने दिन की रूटीन की प्लानिंग कर ले तो अगला दिन और इजी हो जाता है, काम बहुत इजीली हो जाते हैं। लेकिन अगर हमें टाइम टू टाइम पता लगे तो चीज़ें मैनेज करने में बहुत मुश्किल हो जाती है, क्योंकि हमने सोचा हुआ कुछ और होता है और एट मतलब बिल्कुल टाइम पे ही जाके हमें कुछ और चीज़ पता लगती है कि नहीं भाई हमें तो ये भी करना है, तो सारी प्लानिंग ख़त्म हो जाती है वहाँ पे जाके, और आदमी ना पजल सा हो जाता है कि शुरू कहाँ से करे कहाँ से नहीं।
तो ये था कि मुझे शाम में पता लग गया तो मैंने अपना रूटीन उसी तरीके से फिर मैनेज किया। तो देखिए यहाँ पे बच्चे तैयार हो गए हैं, कान्हा जी को भी दोनों बहनों ने नहला धुला के बिठा दिया है और यहाँ पे दोनों करने लगी हैं पूजा। एज यूजुअली मेरा रहता ही है कि मैं बच्चों को एक टाइम ज़रूर से खुद से उन्हें बोल लूँ कि पूजा करें और अपना जो है उनको जितना भी आता है, जो भी उनको आता है वो करे, कम से कम जोत ज़रूर लगाए वो। तो देखिए यहाँ पे अब बच्चे जो है जोत लगा ली है, कान्हा जी को तिलक वगैरह लगाएंगे, परफ्यूम लगाएंगे और खुद को भी शायद छिड़कने पर लगी पड़ी हैं, क्योंकि मैं उस टाइम किचन में इनका नाश्ता बना रही थी तो मुझे नहीं पता कि ये क्या कर रही थी। तो देखिए बस यहाँ पे बच्चों ने कर ली है अपनी पूजा और मैं किचन में इनका लंच जो है वो कर ले रही हूँ पैक। पराठे बना दिए हैं, दाल हो गई है और फ्रूट हो गए हैं। फ्रूट में मैंने एप्पल रख दिया है और बस अब इनका मैं लंच तैयार कर दूंगी। तो जी देखिए बस यहाँ पे फटाफट से अपना जो है रूटीन हो गया है। और खाना सुबह ही दाल मैंने बना भी इसीलिए दी थी ताकि जो दोपहर को फिर मुझे दोपहर के खाने की टेंशन ना हो। आटा भी दोपहर के लिए मैंने सुबह ही लगा दिया था। मोस्टली ऐसा होता है कि मैं सुबह ही दोपहर के लिए जब मतलब सब्जी बच्चों के लिए बनाती हूँ, मैं ट्यूशन स्कूल जाने के लिए इनका लंच बनाती हूँ, तो मैं दोपहर का भी मोस्टली साथ में ही बना देती हूँ सब्जी और आटा लगा के रख देती हूँ ताकि दोपहर को मैं सिर्फ रोटियां बनानी रहे, बाकी जो मेरा और काम है उसमें मेरे कोई चेंजेस ना हो, क्योंकि खाना बनाने में भी काफ़ी टाइम चला जाता है। तो देखिए यहाँ पे ये बच्चे जाने लगे हैं और पीहू के डैडी चाय पीने के तुरंत बाद ही चले गए थे बुटीक पे, तो इसीलिए अब जो कन्हैया है वो जा रहा है पीहू रूही को छोड़ने के लिए और वो गुड्डू ईशू को छोड़ने के लिए आया था, तो फिर स्कूटी इधर ही थी, तो ये चले गए हैं बच्चे। और उसके बाद मैं अपने लिए और पीहू के डैडी के लिए भी नाश्ता बना के रख दूंगी। नाश्ता मतलब रोटी बना के रख दूंगी, दाल वगैरह निकाल दी है मैंने सारा, मतलब वही है कि भाई मैं उसी हिसाब से काम लेके चल रही हूँ। और सच में सुबह जल्दी उठने का बहुत बड़ा फ़ायदा है कि काम हमारे जल्दी जल्दी हो जाते हैं। अब बच्चों की टाइमिंग जैसा चेंज हुई है, साढ़े सवा नौ बजे की उनकी टाइमिंग है, नौ बजे बच्चे चले जाते हैं और उस टाइम तक मेरे जो है सफाई का, किचन का काम मोस्टली मेरा ख़त्म हो जाता है। उसके बाद बस जब सुनीता आती है तो उसका काम रह जाता है, नहीं तो उस टाइम तक मेरा, आप ये मानिए कि नौ बजे तक मेरे सारे काम हो जाते हैं। बच्चों को भेजना, सफाई करना, किचन को साफ करना, नाश्ता वगैरह बनाना या दोपहर के लंच की जो भी जितनी भी तैयारी है वो मेरी सारी नौ बजे तक हो जाती है। बस फिर ये था कि मैं कहा चलिए भाई अब सुनीता का आने का हो जाता है, लेकिन अब से मैंने उसे बोला ही, फिर मैंने कहा भाई सुनीता बारह बजे बहुत लेट हो जाता है, क्योंकि उस टाइम फिर मेरा दोपहर का रूटीन शुरू हो जाता है, उस वजह से फिर सुबह का किचन का भी काम, मतलब जो बर्तन वगैरह है, झाड़ू है, पोछा है, झाड़ू मैं लगा देती हूँ लेकिन पोछा है, कपड़े हैं, वो सारे मतलब रूटीन उनका बिल्कुल चेंज ही हो रहा था। तो मैं कहा भाई देख ले अगर तू मैनेज कर सकती है तो ठीक है, नहीं तो फिर मैं खुद से करती हूँ। तो फिर वो कहने लगी कि नहीं दीदी मैं तो खुद ही सोच रही थी कि आपका काम काफ़ी लेट हो जाता है तो मैं जल्दी ही आया करूँगी। वो देखिए सभी जब कोई बंदा साथ में रहता है तो वो जानता है कि हमारा रूटीन किस तरीके का है। तो अब वो बोल रही थी कि मैं दीदी साढ़े नौ तक आ जाया करूँगी, नौ साढ़े नौ बजे तक। मैंने कहा चलो भाई ये ठीक है कि तुम आ जाते हो, ऐसा ना हो कि तुम्हारे भी काम का नुकसान ना हो और मेरे भी काम का नुकसान ना हो।
तो खैर देखिए यहाँ पे मैंने अपने किचन जो है बर्तन फटाफट से चमका दिए हैं सारे। और देखिए अच्छा भी लगता है कि जब हम हफ्ते में एक दिन भी हम खुद करें अपने सारे काम को तो अच्छा लगता है। मैं खुद ही सोच रही थी, मैंने कहा एक दिन मैं सुनीता को छुट्टी दिया करूँगी, मैंने कहा तू हफ्ते में एक दिन ना आया कर, मैं उस दिन सारा काम खुद से करा करूँगी, तो थोड़े शरीर का एनर्जी लेवल सा भी बढ़ जाता है। उस टाइम तो थकान लगती है, लेकिन उसके बाद जो है मतलब ऐसा लगता है कि संतुष्टि सी मिलती है एक काम करके घर के खुद के अपने हाथों से, तो एक जो सेटिस्फिकेशन होता है वो। तो देखिए जी बस किचन मेरा चमक गया है, टाइल्स वगैरह मैं कर दूंगी साफ। वैसे तो रात को मैं करके लेटती हूँ, लेकिन जितनी भी बार मैं बर्तन धोती हूँ उतनी ही बार मैं अपनी टाइल्स को साफ़ करती हूँ, उतनी ही बार मैं स्लेब को साफ़ करती हूँ, गैस को साफ़ करती हूँ। तो जी देखिए किचन हो गया है मेरा। अब मैं लगा दूंगी जाके मशीन। और ये होता है मेरा कि जैसे मैं मतलब पानी मैंने चला दिया था पहले जब मैं किचन में बर्तन करने लगी थी तभी ही, तो वो होता है कि मैं जब किचन का काम निपटाती हूँ, बर्तन वगैरह झाड़ू लगानी होती है, तो तब तक जो है मैं मशीन लगा देती हूँ, तब तक मेरे कपड़े धुल जाते हैं। और उसके बाद फिर मैं झाड़ू वगैरह साफ़ सफाई करना, किचन के बर्तन अगर मैं खुद से कर रही हूँ तो, तो तब तक मेरा पीछे वाली साइड का जो काम है कपड़ों का वो हो जाता है। सामने की साइड भी मेरा काम चलता रहता है और पीछे की साइड भी, तो फिर सारे कपड़े एक साथ धोए जाते हैं, तो एक साथ निचोड़ने में फिर ज़्यादा टाइम भी वो नहीं लेते। तो देखिए यहाँ पे कपड़ों की मशीन मैंने लगा दी है। अब मैं करने लगी हूँ अपनी साफ़ सफाई। कृष्णा भी उठ गया है और मैं यहाँ पे बस अब जब बेडशीट वगैरह झाड़ दूंगी, बिस्तरे उठा दूंगी। एक ही रूम में हम लोग लेटते हैं, बाकी इतना सफाई का काम मेरा रहता नहीं, मैं अपना सारा रात को ही करके लेटती हूँ। मैं हमेशा कहती हूँ आप लोगों को भी कि अगर हम रात को ही दिन की प्लानिंग कर लें तो दिन हमारा बहुत ईजी हो जाता है निकलना, काम बहुत ईजी हो जाते हैं मेंटेन करने। तो मैं इसलिए हमेशा अपने ज़्यादातर काम रात को ही करके लेटती हूँ, ताकि मैं जब सुबह को उठूँ तो मुझे एकदम से भागा दौड़ी ना करनी पड़े, मारा मारी ना करनी पड़े कि नहीं ये काम मेरा छूट गया, मेरा वो काम छूट गया। मोस्टली ऐसा होता है, मैंने देखा है कि मतलब रात को जब नहीं होता तो सुबह ही सारे मेरे को फैला हुआ मिलता है और उसमें ये हो जाता है कि भाई बताओ सारा घर मतलब है गंदा। मैं आपको बताऊं मेरे घर की कंडीशन ऐसी होती है, सुबह के टाइम भी अगर आप मतलब कोई भी आ जाए तो किसी को ये नहीं पता लगेगा कि मैंने साफ सफाई की है या नहीं की है या साफ हुआ है या कैसा, मतलब घर बिल्कुल साफ सुथरा लगेगा कि जैसे मैंने साफ करके ही रखा हो अभी अभी। तो ये वाला कंडीशन मेरे घर की ज़्यादातर होती है। तबीयत मेरी ख़राब है उस टाइम को छोड़ दे तो बाकी मेरा घर इसी तरीके से साफ सुथरा रहता है हमेशा। और रात को मैं करके ही लेटती हूँ, सिर्फ वही मेरे माइंड में रहता है कि कई बार होता है कि अचानक से कोई मॉर्निंग में आ जाए और घर की ऐसी कंडीशन देखे तो क्या सोचेंगे कि कितना गंदा है। तो इसीलिए मैं उस चीज़ को भी ध्यान में रख के अपना जो है काम करती हूँ। और दूसरा इस वजह से भी कि सुबह को बच्चों को स्कूल भेजना है, उनका लंच बनाना है, काम करने हैं और साफ़ सफाई करनी है, सारा कुछ करना है, तो उसी भाग दौड़ में बहुत काम फैल जाता है। तो यही मेरी वजह है कि मैं शाम के टाइम अपना सारा काम करके लेटती हूँ। और मैं आपको भी ये सजेस्ट करूँगी कि अगर आप मॉर्निंग की आधे से ज़्यादा तैयारी रात में कर लेते हैं, मान लीजिए बच्चों का खाने की सब्जी कुछ बनानी है, पराठे बनाने हैं, आलू वगैरह उबाल लीजिए, सब्जी बनानी है, गोभी है, गाजर है, आलू साथ के साथ कट जाएंगे, लेकिन गोभी है, गाजर है, मटर है या कोई भी सब्जी है, अब सर्दियों में तो पत्तेदार सब्जियां ज़्यादा आती हैं, अगर हम उन सारी चीज़ों को रात को ही कर लें, अपनी थोड़ी सी क्लीनिंग वगैरह रात को कर लें, किचन हमारा रात को ही साफ़ हो जाए, तो सुबह को नहीं हमें फिर भागना पड़ता। तो बस सुबह को काम ऐसे लगता है बिल्कुल स्मूथली होता है, बिल्कुल टेंशन फ्री माइंड से काम होते हैं। और यही वजह है कि भाई मेरा जो काम है, आप हमेशा पूछते भी हैं मुझे कि मैं कैसे ऐसे कर लेती हूँ, सिर्फ यही वजह है कि मैं रात के टाइम अपने काम की प्लानिंग करके लेटती हूँ, तो सुबह ही मैं उसी हिसाब से फिर काम करती हूँ, तो काम बिल्कुल टाइम टू टाइम हो जाते हैं। और कई बार ऐसा होता है कि जितना टाइम मैं सोच के रखती हूँ उससे भी पहले ही हो जाते हैं। तो जी ये ज़रूर कीजिए आप। तो यहाँ पे देखिए कि आगे की साइड मैंने साफ़ सफाई कर दिया, झाड़ू वगैरह मेरी लग गई है, पीछे कपड़े भी मेरे सारे धोए गए हैं, कुछ मैंने निचोड़ भी दिए हैं, किचन टावल्स हैं जिनको कि मैं छेद पीट के आज सही करूंगी। हमारे यहाँ इनको मतलब जो मोटे कपड़े होते हैं ना या इस तरीके के जिनमें होता है कि अंदर मैल भर जाती है, साफ़ नहीं होती, उनको इसी तरीके से कूट कूट के सही किया जाता है और ये बिल्कुल साफ निकल हो जाते हैं, क्योंकि कई बार कपड़ों में मैल खप जाती है तो वो नहीं निकल पाती। तो जी देखिए बस यहाँ पे अब जो कपड़े हैं वो भी मैं निकाल दूंगी और कपड़े निचोड़ भी मेरे काफ़ी सारे गए हैं, तो जो निचोड़ दिए हैं कपड़े उनको मैं फैलाऊंगी, क्योंकि मौसम बहुत ख़राब था। मैं मेरा सिर्फ ये था कि मैं कहा हवा निकल जाए, और बच्चों की ड्रेस थी तो वो भी मुझे धोनी थी, तो इसलिए भी मैंने मशीन लगा ली थी। मैंने कहा चलिए हो जाएगा। और सुनीता भी अब रोज़ के रोज़ ही कपड़े धोती है, तो उससे भी काम मेरा बहुत ईजी होता है कि रोज़ के कपड़े रोज़ हो जाते हैं। लेकिन मौसम की वजह से क्या होता है कि कपड़े बरसात में दो दो तीन तीन दिन नहीं सूखते। कुछ तो हमारी छत पे धूप ही गिनी चुनी टाइम के लिए आती है, उसमें भी मौसम ख़राब होता है, तो कपड़े दो दो तीन तीन दिन के करके सुखाने पड़ते हैं, तब कहीं जाके फिर वे सूख पाते हैं, नहीं तो थोड़े से भी कपड़े गिल्ले होना तो उनमें स्मेल हो जाती है। तो जी लीजिए कपड़े भी मेरे फैल गए हैं, अभी और भी है उनको भी मैं ला के फैला दूंगी साथ के साथ ही। मौसम आप देख ही रहे होंगे कि बहुत कम सी धूप है, हल्का फुल्का सा ही है। और जब मैं ये काम कर रही हूँ तब दस बज रहे हैं, नौ बजे के करीब मैंने बच्चों को भेजा, दस बजे के करीब मैंने कपड़े वगैरह ये मैं धो रही हूँ और साढ़े दस पौने ग्यारह बजे तक मेरा जो काम है वो निपट गया था बिल्कुल पूरा का पूरा। तो लीजिए ये कपड़े मैं फैला आई हूँ नीचे। अब जो मशीन वगैरह है पीछे की साइड धोना है वो भी मैं धो दूंगी, क्योंकि इधर भी देखिए अच्छा नहीं लगता, गंदा सा हो ही जाता है। कपड़े वगैरह धोने के बाद सर्फ जम जाता है, मैल सी जम जाती है। तो इधर कई बार मैं चूल्हा भी रख लेती हूँ, अचानक से हो जाता है कि चूल्हा रखना है तो मैं उसकी वजह से भी पीछे की साइड साफ ही रखती हूँ। और कपड़े धोने के बाद तो एक नॉर्मल सी बात है कि धोना भी चाहिए उस जगह को। तो देखिए यहाँ पे मैंने धो के कर दिया है साफ। और इधर चूल्हे की मिट्टी आ रही है क्योंकि बरसात हुई थी रात में तो चूल्हे से मिट्टी आ रही थी। तो यहाँ पे पीछे की साइड मैंने कर लिया है साफ। अब मैं लगाऊंगी जाके पोचा, और बहुत दिन बाद आज मैं पोचा लगा रही हूँ। तो पोचे में मैं फिनाइल के साथ साथ नमक भी डाल के पोछा लगाती हूँ। सुनीता को भी मैंने बोला हुआ है, मैंने कहा पोछा जब लगाती है तो नमक डाल के लगाया कर। इससे कहते हैं कि भाई घर में जो नेगेटिव एनर्जी होती है वो नहीं रहती, कि ज़्यादा नहीं हफ्ते में एक या दो बार चुटकी भर नमक डाल दीजिए आप, तो उसका पोछा लगाए तो घर में जो है नेगेटिव एनर्जी ख़त्म हो जाती है। तो ऐसे छोटे मोटे से टोटके मैं करती रहती हूँ। मुझे नहीं पता कि ये वाकई में काम करता है या नहीं करता है, लेकिन एक मेंटलिटी हो जाती है कि नहीं ये चीज़ हमने देखी है, पढ़ी है, तो हमें इसे ट्राई करना चाहिए। और मेरा इतना बुरा हिसाब है कि जो चीज़ एक बार मेरे माइंड में आ जाती है या खटक जाती है वो मैं करती ही रहती हूँ, चाहे उसका कुछ फिर बाद में फ़ायदा हो या ना हो। तो जी खैर आप लोग भी ट्राई करके देखिए, मुझे बताइए कि आप लोगों को लगता है क्या फ़ायदा है या नहीं है। तो जी देखिए बस यहाँ पे अब मैं लगा लूँगी पोछा। और सच में बहुत दिन बाद पोछा लगाने के बाद ऐसा लग रहा कि मेरे जोड़ से खुल गए। मैं बल्कि पीयू के डैडी को बोल भी रही थी, मैंने कहा मैं खुद ही कर लिया करूँगी क्योंकि इतना टाइम मुझे मिल जाता है। फिर बस वही रहता है कि अचानक से तबीयत ख़राब हो जाती है तो उसके बाद चीज़ों को मेंटेन करना मुश्किल हो जाता है कि भाई अब जब तबीयत ख़राब हो गई है तब कैसे होगा। तो बस इसी वजह से फिर मैंने कहा चलिए कर लेगी सुनीता। तो ये तो है कि भाई खाना वगैरह हम खुद बना ले, बाकी का काम सुनीता कर लेगी आगे। तो जी लीजिए पोछा भी मेरा लग गया है और बस इसके बाद मुझे है नहाना धोना। तो इस वीडियो को मैं रोकती हूँ यहीं पे ही। वीडियो कैसा लगा जरूर बताइए, अच्छा लगा है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें। मिलते हैं जल्दी, तब तक के लिए बाय बाय, राधे राधे।